नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। बात करूंगा ओमान सुप्रीम कमेटी ने land border को लेकर एक बहुत ही बड़ा फैसला जारी किया, कितने तारीख तक ऐलान किया बंद करने के साथ ही ओमान एयरपोर्ट के बारे में भी थोड़ी सी बात करूंगा, क्योंकि बहुत सारे लोग अफवाहों का शिकार हो जाते हैं, तो वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही वीडियो को लाइक कर दें। सबसे पहले बात कर लेते हैं Oman सुप्रीम कमेटी ने जो land border लेकर को लेकर अपडेट दिया उसकी, क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत सारे लोग इसके कमेंट करते हैं कि वो Oman का land border कब open होगा। तो आपको जानकारी के लिए बता दें कि Oman सुप्रीम कमेटी ने जैसा बंद किया था, एक हफ्ते के बाद फिर फिर एक हफ्ता बढ़ाया गया, लेकिन अब की बात करें यहाँ पे तो Oman सुप्रीम कमेटी ने फिर इसको बढ़ा दिया। हालांकि अब अगर जो बात करें यहाँ पे कितने दिन का बढ़ाया गया है, तो इसमें सुप्रीम कमेटी ने, Oman की जो सुप्रीम कमेटी ने वो साफ तौर पे कहा कि अगले नोटिस तक, मतलब अगला डिसीजन कब लिया जाएगा इसका किसी को जानकारी भी नहीं है। उन्होंने क्या तारीख नहीं बताया। पहले क्या होता था, एक हफ्ते एक हफ्ते करके ऐसा घुसकाते थे, लेकिन ये जो अब की बार जो घुसकाया गया इसमें हफ्ते का कोई नाम ही जिक्र ही नहीं है। अब ये कब तक रहेगा, अगले जब तक नोटिस नहीं आएगी Oman की सुप्रीम कमेटी द्वारा, जब तक ये क्लोज रहेगा, इसका ये कोई गारंटी नहीं कितने दिनों तक ये क्लोज रहेगा। जो कि land border की मैं बात कर रहा हूँ, अगर जो आप Saudi Arabia हो गया, Dubai हो गया, बहरीन हो गया, कुवैत हो गया, कतर से या यमन से बाई रोड Oman में आना चाहते हो तो नहीं आ सकते हो। वहीं बात करें ओमानी के लिए, तो ओमानी के लिए अलाउ किया गया, बरसते उनको सब रूल फॉलो करना पड़ेगा। जो मतलब बाहर बात चुके हैं उनके लिए अलाउ किया गया है, मतलब जैसे वो गए थे land border close होने की वजह से नहीं आ पाए, अब मतलब उनको अलाउ कर दिया गया, वो आ सकते हैं, बशर्ते उनको सब पूरा रूल Oman सुप्रीम कमेटी का फॉलो करना पड़ेगा। बात करते हैं सेकंड की, क्योंकि बहुत सारे लोग अफवाहों का भी शिकार होते हैं। ओमान एयरपोर्ट को लेकर बात करूं यहाँ पे तो क्या होता है कि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मतलब जिस तरह केस Oman में बढ़ रहे हैं, Oman में केस देखा जाए तो काफ़ी मतलब स्लोली स्लोली सही काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा चुका है। Oman में ऐसा नहीं है कि केस डाउन हुआ है, डाउन तो एक एक वीक डाउन रहता है, दूसरे वीक फिर ये इसमें उछाल हो जाता है। तो बात करें यहाँ पे केस को लेकर, जैसा बहुत सारे लोग क्या हो रहा है एयरपोर्ट, बहुत सारे लोग अफवाहों का शिकार है कि एयरपोर्ट बंद हो जाएगा, लेकिन आपको बता दें कि मस्कत इंटरनेशनल एयरपोर्ट अभी बंद होने वाला नहीं है, क्योंकि Oman सुप्रीम कमेटी ने पिछले हफ्ते ही बाकायदा इसमें बयान जारी करते हुए बताया कि हम इस पर रिव्यू कर रहे हैं, मतलब एयरपोर्ट बंद करें या ना बंद करें इस पर हम रिव्यू एक कर रहे हैं, तो बहुत ही जल्दी मतलब जैसा केसेस होंगे उसके बाद ये डिसीजन लिया जाएगा। साथ ही आपको बता दें कि जैसे आप Oman में रहते हो तो भाई आप सभी वर्कर के लिए ज़्यादा बहुत ही बेहतरीन खुशखबरी एनओसी के लेकर, क्योंकि Oman sir Oman ministry of labour ने एनओसी को खराब खलास कर दिया है। और साथ ही जो मतलब ये तो एक जनवरी तक, एक जनवरी को ही खलास हो गया था, लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की वेबसाइट है वो काम नहीं कर रही थी, जिसके चलते 21 जनवरी 2021 से मतलब इसका पूरा काम स्टार्ट हो चुका है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है आप सभी के लिए। तो कोई क्वेश्चन होगा वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नमस्कार।